कैसे ड्रॉ करते हैं वो भी बता दीजिए। बहुत इजी है बच्चों, पहले भी मैं आपको काफ़ी सारी वीडियो में बता चुका हूँ, फिर भी एक बार और बता देता हूँ कि भी आपको क्यूबॉइड बनाना कैसे है। तो क्यूबॉइड बनाने के लिए बच्चे आपने करना क्या है, एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है, ठीक है। और जब ये रेक्टेंगल आप ड्रॉ कर लोगे कुछ इस तरह से, इस रेक्टेंगल के ऊपर एक और रेक्टेंगल आपको इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। जब ये दोनों रेक्टेंगल आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है, इस तरह से जैसा कि आप देख रहे हो। और जब इसके जो कॉर्नर आपको दिख रहे हैं बच्चों, कि फर्स्ट रेक्टेंगल का भी और सेकंड रेक्टेंगल का भी जो कॉर्नर दिख रहा है, इस कॉर्नर को यूज करना है आपने और दोनों कॉर्नर को आपको मिला देना है। कॉर्नर को जिसे हम वर्टेक्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो देखो मैंने इन दोनों को मिला दिया और इसी तरह से बाकी जो रिमेनिंग है इसे भी मिला दूंगा। तो जब मैं इस चारों कॉर्नर को भी फर्स्ट रेक्टेंगल के कॉर्नर को सेकंड रेक्टेंगल के कॉर्नर के साथ अगर मैं मिला देता हूँ तो बच्चों ये मेरा कंप्लीट बन गया है आपके सामने कीबॉइड, ठीक है। काफ़ी ईजी है, कोई मुश्किल नहीं है इसके अंदर। और इसी तरह बच्चे ने ये भी बोला कि सर मुझे एक और प्रॉब्लम है, क्यूब कैसे बनाते हैं वो भी बता दीजिए। सेम है प्रोसीजर, बिल्कुल सेम है, बस डिफरेंस इतना है इसके अंदर कि आपको रेक्टेंगल यूज़ नहीं करना नेक्स्ट टाइम, यह आपके पास जो यूज़ करना है आपको वो स्क्वायर यूज़ करना है। अब कुछ बच्चे कह रहे होंगे कि सर ड्राइंग अच्छी नहीं बन रही, कि बच्चों मैं यहाँ पे ना स्केल यूज़ नहीं कर रहा हूँ इसलिए ज़्यादा फाइन ड्राइंग नहीं है, आप लोग यूज़ कर सकते हो स्केल, तो ज़्यादा अच्छी ड्राइंग बनेगी आपकी। और उसके ऊपर एक और स्क्वायर इस तरह से आपने ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। जब आप दोनों स्क्वायर इस तरह से ड्रॉ कर लोगे तो भाई ये आ, देखो ये बन गया। अच्छा, एक बच्चे ने कहा ओके सर समझ में भी आ रहा है उसे शायद। तो देखो इस तरह से मैंने क्या करना है, कॉर्नर को मिला देना है, तो ये दोनों कॉर्नर भाई मिल गए, ठीक है। तो जैसे ही आप ये चारों कॉर्नर को मिला दोगे बच्चों तो ये आपके पास बन के आ जाएगा क्यूब, ठीक है। तो ये क्यूब बनाने का प्रोसीजर ऐसा था। और ये क्यूबॉइड दोनों सेम है, बस बेस का ध्यान रखना है कि जब क्यूबॉइड ड्रॉ करते हो तो उसमें बेस हमारे पास रेक्टेंगल होता है, ठीक है। और अगर मुझे ड्रॉ करना क्यूब तो बेस हमारा क्या होगा, स्क्वायर होगा। और फिर दोनों को ड्रॉ करो और मिला दो। इजी है ना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। एक बच्चा बार बार पूछ रहा था इसलिए मैंने दोबारा बता दिया आपको, ठीक है। बाकी मैथ्स की बहुत सारी वीडियो में आपको मिल जाएगा, एक बार और देख लो ताकि कोई प्रॉब्लम ना रहे। ये देखो ये मैंने रेक्टेंगल यूज़ किया है, ठीक है। और एक और रेक्टेंगल यूज़ कर लेता हूँ, कुछ नीचे की तरफ उतार लूँ, इसे मैं ड्रॉ कर ले रहा हूँ कुछ इस तरह से। हम्म, ये देखो बन गया। ये मैंने सेकंड रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया। अब स्केल नहीं है इसलिए ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा होगा आपको, स्केल से ड्रॉ करोगे तो बहुत अच्छे से बनेगा, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास क्यूबॉइड। और क्यूब की बात करें तो भाई हमें बनाना है, पहले एक स्क्वायर बनाना है, ठीक है। ये स्क्वायर आपके सामने है, उसके बाद भी एक और स्क्वायर ले लो और इसे ड्रॉ कर लो और बहुत अच्छे से बन जाएगा, ठीक है। और मैं लास्ट में क्या करूँगा, चारों कॉर्नर को इसे मिला दूंगा। तो बहुत सारे बच्चों ने देखा ओके सर समझ में भी आ रहा है, काफ़ी बच्चे ओके लिख रहे हैं, मैं कमेंट भी आप लोगों के पढ़ रहा हूँ, बहुत अच्छे, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। छोटी सी वीडियो है, मैं ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा इसे।